नमस्कार जैमाता की तो आज मैं आपको लेकर आ गई हूं सदर बाजार की डिपटी गंज मार्किट में ये बरतनों की होलसेल मार्किट है जिस तरह से सदर बाजार में कपड़े मिलते हैं कॉस्मेटिक आइटम मिलते हैं जोलरी मिलती है उसी तरह से इस मार्किट में आपको होलसेल प्राइज में बरतनों का हीूज कलेक्शन मिलेगा तो जैसे ही मैंने मार्किट में एंट्री की थी तो थोड़ा आगे चलने पर मुझे ये शौप दिखाई दी थी यहाँ पर न सारा ये पूजा से रिलेटिट सारा समान मिल रहा था बरतन मिल रहे थे कॉपर में और ब्रास में सभी मैटल में आपको पूजा से रिलेटिट बरतन मिलेंगे जैसे कि मैं ये देख रहे हूँ जिसमें हम जोज जलाते हैं ये फ्लावर वाली न काफी अच्छी लग रही थी एक सो तीस रुपे में तो जैस कि आप देख रहे हैं कि इस शौप पर न सारा पूजा पार्ट से रिलेटिट सारा समान है जैसे बॉला काफी अच्छा गिफ्ट ऑप्षन है मैरेज पार्टी में किसी को देने के लिए फैस्टिवल में देने के लिए तो इसके साथ ही साथ ना भाईया ने मुझको एक दूसरा ये सैट दिखाया था इसमें सिर्फ दो बाउल थी, स्पून थी और एक ट्रे थी और सबसे बैस्ट पार्टनर मुझे ये लगा था ये जो बॉक्स में इस टाइम सैट देख रहे हैं न इसमें था एक जोद जलाने के लिए था, एक कटोरी थी और एक छोटा सा लोटा था, साथी सा ट्रे थी देखी कितना प्यारा कलेक्शन है न चोटी सी में न स्टेनलेस स्टील की घंटी भी मिलेगी तो ये पूजा का सारा गिफ्ट पैक है और आपको हलवाई से रिलेटेड भी यहाँ पर सारे बरतन मिलेंगे अगर आपके कोई ऐसी रिक्वाइरमेंट है आपको बहुत बड़े बरतन लेने हलवाई का खाना बनाने के लिए तो वो भी हर साइज में आपको यहाँ पर मिलेंगे तो पटरी मार्किट पर भी न इस तरह की आपको यहाँ पर समान मिलेगा लेकिन अच्छी क्वालिटी में मिलेगा आपके बजट के अकॉर्डिंग जिस तरह का आपका बजट है हलके में लेना चाते हैं भारी में लेना चाते हैं हर तरह का बरतन आपको मिलेगा पर मैं देख रही हुए छोटी बड़ी सभी थालियां और इनके भी प्राइस अलग-अलग हैं लाइट वेट में हैवी वेट में यहां पर मैं प्लेट्स देख रही हुए यह थाली देख रही हुए यह 130 रुपे की एक थाली थी और सब के प्राइस अलग-अलग है पॉसिब लग रही थी मुझे तो इसके बाद है मैंने इसके साथ में थी कटोरियों का कलेक्शन उसका कटोरियों में भी न आपको सभी दरह का कलेक्शन मिलेगा सस्ता महंगा सब मिलेगा तो ये है सारी कटोरियों का कलेक्शन आपकी किचन के लिए तो ये मार्किट होलसेल मार्किट ह आप यहाँ पर रिटेल में भी खरीच सकते हैं तो यह वाली प्लेट है 90 रुपे की तो देख लीजी इस तरह के इसमें सारा पार्टिशन है रोटी के लिए सबजी के लिए दाल के लिए और यह 90 रुपे की रेंज में है और हैवी वाली मिलेंगी आपको इनसे थोड़े वो 680 रुपे के प्राइस थे भाया चेक करने देख लीजे कैल्कुलेटर में तो जो बरतन आपको वजन के हिसाब से मिलेगा उसका रेट उसी हिसाब से मिलेगा लेकिन जो छोटे आइटम होते हैं कटोरी ग्लास चम्मच वो आपको अलग प्राइस में मिलेंगे बिना चकर नहीं होता है थे छोटे आइटम का प्राइस देख रही थी तो भाया मुझे वो दिखा रहे थे पर ये ना थोड़े मुझे हलकी कॉलिटी में लगे थे मुझे थोड़ा हैवी वाला लेना था तो मैंने दूसरी शॉप से लिया था इन भाया के पास जो थे वो मुझे ज्यादा हैवी नहीं लगे थे लाइट वेट लगा था तो साथे साथ इनके पास ये सारा गिफ्ट आइटम कलेक्शन भी था जिनके रेट अलग अलगते 300-400-500 और इनके पास ज्यादा ना लंज बॉक्सिस का कलेक्शन था अब मैं आ गई हूँ दूसरी शॉप पर इनके पास भी काफी वराइटी थी आप देख सकते हैं ये सारे गिफ्ट आइटम है होट केस के सारे सैट है और ये जो डोलची आप देख रहे हैं ये काफी यूनीक लगी थी मुझे इस चॉप पर ये साथ सो रुपे की है बड़ी और छोटी साड़े 600-500 की रेंज में थी और ज कभी भी हटेगा नहीं कैसे भी आप इसको वाश कीजिए रखिए तो देख लीजे खोल कर भी मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह की डोलची है ये अच्छी डिजाइनिंग में ये 750 रुपे की बताई थी भाईयाने मुझे किसनी होती है ना इनका कलेक्शन था आगे जो काउंटर पर रखा हुआ था सारा ही सबी साइज में थी छोटी बड़ी उची नीची सब तरह की चनी आपको मिलेंगी और इनके रेट ना 75 रुपे से शुरू थे तो साथी साथ मैं आपको दिखा देती है छोटा मोटा आइटम भी आपको यहाँ पर किचन से रिलेटिट सब मिलेगा तो यहाँ पर मैं देख रही हूँ यह कद्दू का सोता है गीया का सोता है इस टाइप का भी आपको कद्दू कस मिलेगा इनके रेट नहीं पताएं मुझे क्योंकि यहाँ पर इस तरह से पैक में रखे थे यह छोटे छोटे डस्ट पैन है और यह जो चिम्टियां होती है यह जो खुंटी होती है यह इसका पैक भी मिलेगा तो हर तरह का समान आपको इस मार्किट में मिलेगा और यहाँ पर फिर से है यह पूजा का समान आपके घर के मंदिर से रिलेटिड सारा यह जिसमें हम माता की जोच जलाते हैं भगवान की जोच जलाते हैं ये भी सब आपको मिलेंगे अलग-अलग रेट में और ये मैं देख रही हूँ जिसमें हमा खंड जो जलाते है नवरात्रों में और इसमें जो छोटा था वो उसका अलग रेट था और ये घंटी भी है साथ-साथ जो मैंने बताए हर मैटल में आपको यहाँ पर बरतन मिलेगा तो ये लास्ट में मुझे ये दिखाता जिसमें न हम चिली पटैटो बनते हुए देखते हैं न होटल में तो ये बरतन दिखाता हूँ मुझे चिली पटैटो वाला और देख लीजे इस तरह के हलवाई वाले बरतन भी आपको मिलेंगे इस मार्किट में तो ये जो भी बड़े बड़े चमचे हलवाई यूज करते हैं न वो भी है इनके रेट मैंने नहीं पूछे थे क्योंकि शॉप पर कोई भी था ही नहीं तो मुझे इनके रेट भी नहीं पता है तो आपको मेरी वीडियो पसंद आईए तो इसे लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो आपको मेरी सजेशन में ये वीडियो दीख रही हैं इनको क्लिक करकर जरूर देखिए मिलते हैं नई वीडियो में तिल देन बाई जैमाता की